नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर विधायक कृष्ण कुमार मंटू को लेकर सामने आ रही है, जहां उनकी और उतनी उनकी पत्नी के ऊपर जा/नलेवा हमला किया गया है। आपको बता दें कि ये घटना राजधानी patna के पुनाईचक में घटित हुई है, जहां कृष्ण कुमार मंटू के सरकारी आवास में कुछ बदमाश घुस आए और उन बदमाशों ने विधायक और उनकी पत्नी पर जा/नलेवा हमला किया। और जब बॉडीगार्ड और ड्राइवर बचाने के लिए विधायक और उनकी पत्नी को पहुंचे, तब इस इन बदमाशों ने बॉडीगार्ड और ड्राइवर पर भी हमला कर दिया। आपको बताते चले कि विधायक कृष्ण कुमार मंटू सारण के अमनौर से विधायक हैं। दरअसल सारण के अमनौर के विधायक कृष्ण कुमार मंटू और उनकी पत्नी पर पुनाईचक स्थित सरकारी आवास डी टू के गेट को तोड़कर बदमाशों ने जा/नलेवा हमला किया। बदमाशों ने धारदार हथियार से विधायक और उनकी पत्नी पर हमला किया। उनकी पत्नी घायल हो गई। शोर होने के बाद विधायक के बॉडीगार्ड ओम प्रकाश और चालक पहुंचे। उसके बाद बदमाशों ने बॉडीगार्ड ओम प्रकाश पर भी जा/नलेवा हमला कर दिया, पर वे बच गए। उसके बाद चालक और बॉडीगार्ड से मिलकर बदमाश अविनाश को पकड़ लिया गया। बताते चले कि गया के गगरी गांव के रहने वाले अविनाश को शास्त्री नगर पुलिस के हवाले कर दिया गया है। इस बाबत बॉडीगार्ड के बयान पर शास्त्री नगर थाने में केस दर्ज किया गया। सचिवालय डीएसपी सुशील कुमार ने बताया कि अविनाश मानसिक रूप से बीमार है। घटना के दौरान वो अकेला था और कोई व्यक्ति उसके साथ नहीं था। विधायक की पत्नी आंशिक रूप से घायल हो गई है। वहीं थानेदार ने बताया कि उसे जेल भेज दिया गया। अविनाश किराए के मकान में पुनाईचक में रहता है। गौरतलब है कि विधायक और उनकी पत्नी कमरे में थे। इसी दौरान सुबह में बदमाशों ने उन पर हमला कर दिया। अंगरक्षक ओम प्रकाश ने पुलिस को जो बयान दिया है उसके अनुसार तीन बजे सुबह ही चार पांच बदमाश गेट को तोड़कर घर के अंदर घुस गए। इसके बाद वे लोग सीधे बेडरूम में चले गए और विधायक और उनकी पत्नी पर जा/नलेवा हमला कर मारने की कोशिश की गई। विधायक हमले में बच गए, लेकिन उनकी पत्नी घायल हो गई। ये घटना लगभग सुबह तीन बजे घटित हुई है, जहां विधायक और उनकी पत्नी कमरे में सो रहे थे और उस वक्त बदमाशों ने गेट तोड़कर उन दोनों पर हमला कर दिया, जिस वजह से विधायक कृष्ण कुमार मंटू की पत्नी घायल हो गई है। हालांकि बदमाशों को पकड़कर शास्त्री नगर पुलिस के हवाले कर दिया गया है और अब आगे की जांच पड़ताल इस पूरे मामले में जारी है। फिलहाल के लिए इस बड़ी अपडेट में इतना ही है। कई खबरों के लिए हमारे साथ बनी रहे News4Nation में। नमस्कार।